असलाम वालाइकूम रह्मतुल्लाई वरकातू बटनेर इंटर्टेंडमेंट चैनल पे स्वागत है आज मेरे सब्सक्राइबर एंड वीवर्स के वो मैं अपने फार्म का शोंग करवाता हूं और आज मैंने सभी जानवर गरेजिंग के लिए खुले छोड़े हैं माश्याल्ल शोंग कीजी आप और बताना कैसे जानवर है माशाला यह एक जानवर आपको पसंद आने वाला जानवर है सभी ऐसे जानवर है यह चेक कीजी आप और यह जो फीमेल अपनी बड़ी फीमेल जो लेके आए थे फार्म के लिए चेक कीजी माशाला कैसा फार्म लगता यह भी आप मेरे को बताएं और उदर छोटे बच्चे हैं वह भी देख लिजी आप अगर किसी भी बाई को इस प्रकार के जानवर चाहिए तो आप मेरे से कॉंटक्ट कर सकते हैं आपको ऐसे जानवर अबलेबल हो जाएंगे पर फि फार्म की शान बागी यह सभी जानवर हैं चोटे बड़े जो भी हैं आपके सामने हैं माशाला आप जरूर बताना की कैसे जानवर हैं और जो मेरा साथी यहां वीवर्स चैनल पर फैस्ट रम आया है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें लाइक में कमेंट करें और वीडिय खूबसूरत लगते हैं वैसे अल्ला के कलम से अपना जानवर अच्छा है फिर भी खेतों गया रियाले में जानवर की खूबसूरती और बढ़ जाती है माशाला आप शौंग कीजिए आपको छोटे बच्चे और दिखाते हैं एक बच्चा रोक है अपने फार्म के लिए अगर इन्शाल्ण वो बड़ी अत्यार होता है तो बताना कैसा लगता जानवर यह है यह बच्च्चा सी इतो और धिये वो बिच्चा नि के लिए त्यारं करेंगे अंशाललह देखें कैसा लगता है आपको बताना इस पारहरम कूल भी वाइक फुल वाइड पिंक क्योंकि grazing करवाने का महें रीजन क्या है जैसे सर्दी में तो फिर भी चल जाता है आप grazing ना करवाओ तो बैटर है क्योंकि अरा गांस है चाहिए अरी कोई भी चीज जवी वगेरा जो वगेरा जो है वो तो पानी का काम करना है पर जिसे थोड़ी बहुत गर्मी आनी अब स्टार्ट होगे या गर्मी की अपने बात करें तो इनको हरी गांस जवी जिस अपने आम बासा में बोलत लेंगे आप देख लो कितने इंट्रेस्टिंग के साथ सभी जानवर जवी खाने लग रहे हैं यह जवी है जवी जवी माशालला जानवर का शोंक देखिए और जैसे थोड़ी बहुत गर्मी आती है आप जैसे जानवर फारम पे रखते हो तो उनको अरा चारा थोड़ा द यह जानवर दिखाने का माय रिजन है चलो मिलते हैं नेक्ट वीडियो आपके लिए लेके आएंगे अलग टोपिक पर फिलाज फिलाल आज अपने जानवर का शोंक कीजिए आप मिलते हैं चोटे से ब्रेंग के बाद